Hey guys, welcome back to my channel मैं हो कीई जलो, मैं ही चैनल पर आपका स्वागत है आज के वीडियो में मैं आपके साथ शेर करने वाली हूँ सलवास हूँ, ड्रेस माटीरियल बोलो अनार कली गाउंस वगेरा है पार्टी वेर गाउंस जो आते हैं वो है, वो सारा कलेक्शन आपके साथ शेर करने वाली हूँ तो वीडियो में एंड तक बने रहीएगा ये सारा जो है, वो मैंने जैटकी से लिया है जैटकी का कलेक्शन बहुत ही अच्छा होता है इसके पहले भी मैंने बहुत सारे होस किये है तो आप मेरी चैनल पर जाके चेक आउट कर सकते हो ये सारो की जो बाइंग लिंक है आपको नीचे डिस्क्रिप्शन बॉक्स में मैं जाएगी बाइ करने में इंट्रेस्टेट है तो जाके डेफिनेटली बाइ कर सकते हो, वीडियो थोड़ा भी आप मुझे बेज सकते हो, मेरे से हो सकेगा इतना पूरा करने का राइ करूँगी गाइस और चला हमारे वीडियो को स्टार करते है ये वारा जो है वह गाउन है मैं आपको खोल के दिखा थीं पैकेजिंगे बाइटल थे तो इस तरके में आया हुआ है और मुझे ये बहुत भी पसंद आया है didn चुनि में इसका पीक बेहुत पसंद आया था और भी अतना ही अच्छा है ये मैनने खूल के अल्रेडी देख लिया है सो इसका पैकेजिंग खुला हुआ था सो इस ओके यह देखिए यह जो है वो पूरा ब्राइट रेड कलर का गाउन है कि वर्क की बात करते तो ग्लाइज आप प्लोजब में देखिए इसका वर्क है उस पर ही मैं तो फीदा हो गई गोल्डन कलर का वर्क है गोल्डन स्टॉन लगाए गए है तो उपर का जो पूर्शन है आपका भूरा हैवी हो जाएगा बहुत ही प्यारा लगेगा यह सैमी स्टीच है और इसकी स्लीव है वो भी इस तरह की आप देखिए यह उल्टा है स्लीव वाला दिखाती हूं यह इसकी स्लीव दी गई है वो भी इतनी हैवी आप देखिए दोनों स्लीव आपके हैवी हो जाएगी और यहां से नेट का आएगा फैब्रिक तो इतना डिजाइनर इतना स्टाइलिस्ट लूप देगा यह वाला जो है वो इस तरह की यह दोनों स्लीव है एक और यह दो यह बीच में नेट आए जाएगा और यह पूरा इस तरह का और नीचे का तरफ जाएगा तो नीचे की तरफ तौरा प्लिएग और ऐसे प्लेट वाला है है डिए इसका स्टीचिंग देखिये और यह seven or seven स्टीच वाणब करते स्टीच और आपको बहुत स्टीच नहीं करवाना पड़ा आपने組 मिटेने की तरफ दीग जॉर्ट वाला है और इस तरह का है दिखी इस तरह का वो- लाइनिंग वाली इसको क्या भोलते है वह नहीं पता मुझे लेकिन वह वाला है पूरा अधा है अधा है युषनेत तो बैक साइड से इस तरह का लगेगा यहां तक मिल जाएगे लाइनिंग तो आपको ट्रांसपरेंट का भी चो प्रॉब्लम है वो नहीं आएगा तो बहुत ही प्यारा है बीक थमसब इसको आप डेफिनिटली ले सकते हो इसके साथ जो आया है यह जो आया है वह आप सल्वार के लिए यूज कर सकते हो सल्वार के यह ही आया आइछिंग और यह लाइनिंग कि आज़ लाइनिंग भी यूज हो सकता है और पूरा ऐसा आया है फैपरिक बढ़ा है अगर आपको नहीं चाहिए सल्वार क्योंकि पूरा फ्लो लेंग तक है तो सल्वार की जरूर नहीं पड़ेगी तो इसको आप कोई और यूज के लिए भी ले सकते मनलब यूज कर सकते हो इसका इस तरह का है रेट कलर का ब्राइट रेट कलर का और ऐसे एक्चुल हो अगर आप ट्राउजर पैंट अगेरा लागे तो चल जाएगा लेकिन यह दिये है उन्होंने तो आप यूज कर सकते हो उसके साथ जो रूपटा आया है वह भी कोल के दिखाती हो आपको वह इतना ही अच्छा है इस तरह का है इसका फाब्रिक जो है वह सीफॉन है बहु प्लेन है और चारो तरफ आपको ऐसी बॉडर मिल जाएगी तूपटे में इस तरह की तूपटा भी अच्छा है लैंद भी अच्छी है और सॉफ्ट है फाब्रिक जो इसका जो है सीफॉन वाला सॉफ्ट है तो में तरफ से यह वाला जो पूरा सैट है उसके लिए यह से आ कूर्ता एंड चुडीदार के साथ पहन सकते हो अदर्वाइस आप फैस्टिवर या वेडिंग के लिए देख रहे तो इसको आप उपर कूर्ता और नीचे स्कट ऐसे शरारा टाइप जो है ऐसे यूज़ कर सकते हो वो टैर का है पूरा सैट और इस तरह का है पैकेजिंग आपको फोल के दीखाते हूं इसको आप मौल्टीवे में यूज़ कर सकते हो जब आपको नॉर्मन चाहिए तो नॉर्मन चुडीदार बना के इसको पहन सकते हो और अदर्वाइस इसको आप सकते हो इसमें बहुत साब बहुत सारे कळलर कॉम्बिनेशन अवैलेबल है तो आप जैटकी पे जाके देख सकते हो अपने अखोडिंग जो भी चाहिए वह कलर कॉमिनेशन आप ले सकते हो यह लो ग्रीन है ब्ल्यू है ग्रे एंड रेड है बहुत सारे है इस तरह का लगेगा बहुत ही प्यारा है ऐसे जैटकी का कलेक्शन अच्छा ही होता है मुझे परसनली पसंद है जैटकी का जो कलेक्शन है वो उपर का जो टॉप है वह इस तरह का है पूरा हैवी है आप देखे इसके नेकी बात करते है तो इस तरह का नेक आपको मिल जाएगा और यहां पे और यहां सब जगवे भी वर्क किया गया है इस तरह का जिसकी वज़े से इसका लूक जो है वह बहुत हैवी आएगा और यहां सब जगवे भी वर्क किया गया है इस तरह का दूर से देखता है तो दूर से इस तरह का लूक आता है पूरा नीचे भी आपको वर्क मिल जाएग देखिए बहुत हैवी हो जाएगा इसकी वज़े से वरक इस तरह का लबता है क्लोजब में और यह परपल कलर परपल कलर है इसका तो मुझे यह वाला पुलर बहुत पसंद है यह स्लीव में जाएगा गैस दोनों स्लीव है आप देखें स्लीव का वरक भी देख लीजिए इस आपको लाइनिंग अलग से बाई नहीं करने पड़ेगी और आपको टान्सफर अंसी का भी प्रॉब्लेम नहीं आएगा अब पूरा इस्तरट ना है जो टप है वो और स्लीव यह देख लिकली अभी मैं उसकर्ण अपयरे जान्सफ मलेगद लेख लिए यह बिसंते पर्पर कलर और यह वह कूरजडे हैं पूरा स्टीच किया हुआ अंदर ऐसी लाइनिंग और देखेता आप पूरा मुं आपको द लिखाती हूं नीचे तब इस तरह का लगता है ऐसा तो इसके अंदर लाइनिंग भी है तो आपको वो ट्रांस्परन्सी का प्रॉब्लेम भी नहीं आएगा और नीचे ऐसा वर्क दिया गया है इस तरह का गोल्डन वगेरा का हैवी वर्क है जैसा उपर टॉप में कूर्ती मे इसके दिया गया था और यह पूरा स्कुर्ट जो है वो स्टीज है तो आप इसको अलग कोई मलग की ब्लाउस के साथ यह क्रॉप टॉप के साथ भी वेरप करोगे तो बहुत ही अच्छा लुक आएगा दोनों साइड ऐसा है और इसका फैब्रिक जो है बहार का जो है वो ज जो फॉरी दर बनवा सकते हो फूरा प्लेडर का इस तरगा सेम कलर का तो है तो इसका द्लो भॉह वह आपब venya जो है यह वह फ्कर दि यह वल व्लिए नहीं चाहिए है यह सबिए कोके इसकजिए अश्य आप प्लि-अजन और व। करवा के भी वह कूर्थी के साथ पैर कर सकते हो मलग की रेगूलर में आपको चाहिए यह थोड़ा सिंपल और लाइट लुक चाहिए बहुत हैवी लुक नहीं चाहिए तो इसको आप चुड़ीदार भी यूश कर सकते तो यह चुड़ीदार के लिए दिया गया है अब इसका जो है वह दुपटा दिखाती हूँ वह इस तरह का है दुपटा भी अच्छा है मुझे दुपटा भी बसंदा है कलर कॉंबिनेशन बहुत ही अच्छा है एक्चुली में इसका यह जो है वह लाइट पिंग कलर का है जैसे आप देख रहे हैं और चारो तरफ ऐसी आपको परपल कलर की बॉडर मिल जाएंगी गोल्डेन कलर की ऐसी छोटी बॉडर भी मिल जाएंगी नीचे की तरफ और दूसरे देखते है तो इस तरह का है पूरा डुपटा है वो जॉर्जेट का है लाइट बेबी पिंग कलर का है इस तरह का डुपटा भी इतना ही अच्छा है और इसमें वर्क देखते तो इस तरह का है आप देखिए यही वर्क पूरी कूर्थी में स्कट में सभी चिक पूरा प्लेन भी नहीं है ऐसा भी नहीं है इसका फैबरिक जोजट वाला भी अच्छा वाला है और कॉंट्रास होगा यह डार्क है और यह लाइट है तो ज्यादा अच्छा ज्यादा डिजाइनर लुक आएगा इसकी वज़े से तो मेही तरफ से यह वाली पूरी पैर के लिए यह है और वह गाउन जो बताए था वो भी इतना ही प्यारा था अपको कौन सा वाला सबसे अगले वीडियो में गयाइज स्टिल देन टाटा बाइबाई और टेक केरों